Hindi Bolegi चैनल को सब्सक्राइब करके इस घंटी को जरूर दबा लें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की जानकारी समय पर मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, आप लोग कभी न कभी थिएटर में मूवी देखने, शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करने, रेस्टोरेंट में खाना खाने और किसी अन्य पब्लिक प्लेस यानी सार्वजनिक स्थान पर जरूर गए होंगे और आपने ऐसी जगहों पर हमेशा इस बात को नोटिस किया होगा कि इन सभी सार्वजनिक स्थानों के टॉयलेट के दरवाजे नीचे और ऊपर से हमेशा छोटे होते हैं। पब्लिक टॉयलेट के ये दरवाजे बिल्कुल नीचे तक पूरे क्यों नहीं होते? क्योंकि टॉयलेट तो एक ऐसी जगह होती है जहां पर जाने के बाद इंसान को एकांत चाहिए होता है, लेकिन फिर भी पब्लिक टॉयलेट का दरवाजा ऊपर और नीचे से छोटा होता है और उसके अंदर बैठा हुआ इंसान हमेशा दिखता रहता है। तो दोस्तों, आपके मन में भी ये सवाल जरूर आया होगा कि ऐसा क्यों होता है। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से हम आपको पूरे विस्तार से समझाते हैं कि पब्लिक टॉयलेट के दरवाजे नीचे से छोटे क्यों होते हैं। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को सच बताऊं तो पब्लिक टॉयलेट के दरवाजे का नीचे से छोटा होने का कोई एक कारण नहीं होता, बल्कि कई बड़े-बड़े कारण होते हैं। आप लोगों को यह तो पता होगा कि कोई भी पब्लिक प्लेस क्यों न हो, वहां पर न जाने दिन में या रात में कितने लोग आते जाते रहते हैं और उनमें से बहुत सारे लोगों को टॉयलेट जाने की जरूरत पड़ती है। और पब्लिक टॉयलेट के दरवाजे के नीचे से छोटा होने के कारण बाहर खड़े लोगों को इस बात का एकदम से और आसानी से पता चल जाता है कि टॉयलेट के अंदर कोई है या नहीं, क्योंकि अगर पब्लिक टॉयलेट के दरवाजे नीचे तक पूरे बने होते तो ऐसे में ये पता करना मुश्किल हो जाता कि अंदर भी कोई है या नहीं। ऐसे में बाहर खड़े हुए लोगों को बार-बार एक-एक दरवाजे को खटखटाकर पता करना पड़ता कि अंदर कोई है या नहीं। इसलिए लोगों की इस बड़ी समस्या को हल करने के लिए पब्लिक टॉयलेट के दरवाजों को ऐसा बनाया जाता है। और दूसरी बड़ी वजह यह है कि पब्लिक टॉयलेट में लड़के लड़कियां एक दूसरे के साथ अश्लील हरकतें भी करते रहते हैं, इसलिए अगर ये दरवाजे नीचे से छोटे होंगे तो बाहर से किसी को भी दिख जाएगा, जिसकी वजह से ऐसे टॉयलेट में लड़के लड़कियां अश्लील काम नहीं कर पाएंगे और ऐसे में उस पब्लिक प्लेस की रेपुटेशन अच्छी बनी रहेगी। और तीसरी बड़ी वजह यह है कि पब्लिक टॉयलेट के ये दरवाजे नीचे से छोटे लोगों की सुरक्षा के लिए भी बनाए जाते हैं, क्योंकि दोस्तों किसी भी इंसान को किसी भी समय मेडिकल इमरजेंसी हो सकती है। मान लो कोई भी पब्लिक टॉयलेट में गया हुआ है और उसको अटैक आ जाए या वो बेहोश हो जाए तो बाहर से आसानी से दिख जाएगा कि टॉयलेट के अंदर गए व्यक्ति को कोई मेडिकल समस्या हुई है और ऐसे व्यक्ति को समय रहते बचाया भी जा सकता है।
और चौथी बड़ी वजह यह है कि पब्लिक टॉयलेट में बहुत सारे लोग आते जाते रहते हैं, जिनकी वजह से पब्लिक टॉयलेट के दरवाजे और पब्लिक टॉयलेट जल्दी गंदे हो जाते हैं। ऐसे में इनकी साफ सफाई बार-बार करनी पड़ती है। इसलिए अगर पब्लिक टॉयलेट के दरवाजे ऊपर और नीचे से छोटे होंगे तो इनकी साफ सफाई भी जल्दी हो जाएगी। दरवाजे नीचे से छोटे होने की वजह से पोछा आदि लगाने में भी आसानी रहती है। तो दोस्तों, इन्हीं कारणों की वजह से पब्लिक टॉयलेट के दरवाजे हमेशा छोटे होते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी। कृपया करके इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।